Hello friends, how are you all. आप सभी कैसे हो? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो आज आप लोग का जो ctet कैंडिडेट के लिए ये स्पेशली है, तो देखिए जो ctet का एग्ज़ाम है उनमें सोशल साइंस के लिए मैं क्वेश्चंस करवा रही हूँ। मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस है ये, इसलिए भी हैं क्योंकि ये क्वेश्चंस जो है प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं, ऐसे क्वेश्चंस हैं। तो देखिए ऐसा होता है कि प्रश्न को समझना बहुत ज़रूरी होता है, ठीक, उस प्रश्न से ही कुछ दूसरा क्वेश्चन ऑप्शन चेंज कर देता है, बस यही होता है। तो आप लोगों जो है कम समय में से ज़्यादा से ज़्यादा रिवाइज़ करिए, वो बहुत ज़रूरी होता है। इसलिए मैं आप लोगों को, आपको पता होगा मैं अपने चैनल पे कम समय में ज़्यादा क्वेश्चंस करवाती हूँ, इसलिए मेरा वीडियो भी थोड़ा बड़ा होता है, वरना दस या पंद्रह क्वेश्चंस में लोग पूरा ख़त्म कर देते हैं। तो मैं आपको जो है सोशल साइंस के जितने क्वेश्चंस, सिक्सटी क्वेश्चंस आते हैं तो वो सारे मैं आप लोग को करवाऊंगी। तो यही है कि आप थोड़ा पेशेंस के साथ करना और मैं बहुत फास्ट करवाऊंगी ताकि आपके पास आइनों की समय नहीं है, अभी बहुत कम समय है, कम समय में आप ज़्यादा क्वेश्चन कर सको। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो ताकि मेरे नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। और अगर आपने मेरे और अगर आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक कर दो। चलो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि देखिए क्वेश्चन है, ऋतु प्रवास से अभिप्राय है। तो ऋतु प्रवास से क्या अभिप्राय है? पहला है नई चारागाहों की चारागाहों की खोज में अपने पशुधन के साथ लोगों को की ऋतुवत गतिशीलता, ठीक है। दूसरा आप देख सकते हो वन्य प्राणियों की ऋतुवत गतिशीलता, फसल कटाई की अवधि के दौरान श्रम शक्ति का नगर से गांव की ओर प्रवासन और लोगों की अपनी जीविका के लिए ऋतुवत गतिशीलता। तो इसमें क्या हो जाएगा? तो इसका जो होगा फ्रेंड्स ये वन हो जाएगा, यानी ऋतु प्रवास से अभिप्राय क्या होता है? तो देखिए नए चारागाहों की खोज में अपने पशुधन के साथ ये क्या करते हैं, लोगों की ऋतुवत गतिशीलता है, है ना। ऋतु परि प्रवास जो है वो पर्वतीय क्षेत्र में प्रचलित है। ये देखिए यहाँ पे नहीं बताया गया है, बट ये जो होती है ऋतु प्रवास वो कहाँ पे अधिकतर होती है, ये क्वेश्चन भी कर सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ये पर्वतीय क्षेत्रों में अधिकतर होती है। पहाड़ी जनजाति अपने पशुओं के साथ क्या करते हैं, ऋतु के अनुसार घाटी और पर्वतीय भागों में प्रवास करते हैं। एक पर्वत से दूसरे पर्वत, एक घाटी से दूसरे घाटी क्या करते हैं, वो प्रवास करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी टू, शैलों के प्रकार और उदाहरण दिया हुआ है। तो देखिए शैलों के प्रकार में दिया हुआ है अंतर्भेदीय आग्नेय शैल, बहिर्भेदीय आग्नेय शैल, अवसादी शैल, कायंतिक शैल और इधर चूना पत्थर, बलुआ पत्थर, बेसाल्ट और ग्रेनाइट। तो देखिए जो शैल अंतर्भेदी आग्नेय शैल है उसका उदाहरण क्या हो जाएगा। तो सबसे पहले कोशिश ऑप्शन हम लोग देख पा रहे हैं, देखिए वन टू थ्री फोर। तो देखिए अंतर्भेदी आग्नेय शैल का उदाहरण क्या होगा, तो अंतर्भेदी आग्नेय शैल का उदाहरण क्या होता है, ग्रेनाइट होता है। तो देखिए ऑप्शन किस पे हो ग्रेनाइट दिया हुआ है, तो देखते हैं हम लोग यहाँ पे फोर नंबर है ना, यानी अंतर्भेदी आग्नेय शैल ग्रेनाइट उदाहरण है। बहिर्भेदीय आग्नेय शैल का क्या हो जाएगा, बेसाल्ट हो जाएगा। अवसादी शैल का क्या हो जाएगा, बलुआ पत्थर है ना, अवसादी बलुआ और कायंतिक शैल चूना पत्थर। तो ये हो जाएगा ऑप्शन। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है निम्नलिखित क्षेत्रों में से किसमें चीनूक स्थानीय पवन चलती है। तो देखिए ये जो चीनूक है तो ये बता ही दिया आपको, ये क्या है, ये स्थानीय पवन है, है ना। तो ये कहाँ के स्थानीय पवन है, तो यहाँ पूछा गया है प्रेरी, सवाना, पंपास, वेल्ड, तो कहाँ का है। तो देखिए ये जो है ये कहाँ का है, ये प्रेरी का है, है ना। चीनूक जो है, चीनूक ये ना एक स्थानीय पवन है और ये प्रेरी जलवायु क्षेत्र में चलती है। ये क्या होता है, ये उत्तरी अमेरिका का जो रॉकी पर्वत है, तो उत्तरी अमेरिका के रॉकी पर्वत के श्रेणी के पूर्वी ढाल पर, ठीक है। तो लाइक पूर्वी, ये पूर्वी आपका पूर्वी ऑपोजिट हुआ, तो पूर्वी ढाल में क्या हो जाता है, यह हवा पशुपालकों के लिए लाभदायक होता है। पूर्वी ढाल पर चलती है, कहाँ पे चलती है आपको बता दिया मैं, उत्तरी अमेरिका के रॉकी पर्वत श्रेणी में और पूर्वी ढाल में चलती है। और ये जो होती है पशुपालक के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होती है, क्योंकि इसमें आवागमन से चारागाह बर्फ मुक्त हो जाता है, ठीक है। तो ये है आपका प्रेरी से संबंधित। नेक्स्ट क्वेश्चन
नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी फोर, वायुमंडल वायुमंडलीय परतों में से कौन सी परत जो है रेडियो प्रसारण में सहायता करती है? तो देखिए क्षोभ मंडल, मध्य मंडल, बाह्य मंडल, समताप मंडल। तो कौन सा मंडल है जो रेडियो प्रसारण में सहायता करती है? तो देखिए थर्टी फोर का क्या हो जाएगा, तो इसका होगा थ्री, बाह्य मंडल। तो मैं आपको बता दूं वायुमंडल में जो पाए जाने वाली परत है उसको हम आयन मंडल, ठीक है, आयन मंडल के नाम से भी जानते हैं। आयन मंडल को आयनोस्फीयर कहते हैं। से रेडियो तरंगों का परावर्तन होता है, वहाँ से रेडियो तरंगें क्या होती है, परावर्तित हो जाती है, ठीक है। यह परत बाह्य मंडल का ही एक भाग है।
इसकी ऊंचाई जो है आयन मंडल अस्सी किलोमीटर से एट्टी किलोमीटर से टेन थाउजेंड तक है, लेकिन इतना है, लेकिन इसमें आयन मंडल का विस्तार कितना है? तो इसमें आयन मंडल का विस्तार जो है एट्टी किलोमीटर से एट हंड्रेड फोर्टी किलोमीटर है इसमें आयन मंडल का। इसलिए इस मंडल में क्या होता है, विद्युतीय चुंबकीय घटनाएं भी घटित होती है, पूछ सकता है आपको। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुनहरी जरी निम्नलिखित में से किसकी एक किस्म है? तो देखिए सूती वस्त्र का, नायलॉन का, जूट का, सिल्क का, तो किसकी हो जाएगा? तो देखिए ये जो होगा सिल्क का हो जाएगा। सुनहरी जरी जो है वो सिल्क का ही एक किस्म है। नेक्स्ट है, जनसंख्या घनत्व से क्या अभिप्राय है? किसी क्षेत्र विशेष में रहने वाले लोगों की संख्या, एक निश्चित अवधि के दौरान लोगों की संख्या, भूपृष्ठ पर लोगों के फैलने का स्वरूप या पृथ्वी के पृष्ठ के एक इकाई क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या। तो थर्टी सिक्स का क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो हो जाएगा, पृथ्वी के पृष्ठ के एक इकाई क्षेत्र में रहने वाले लोगों की संख्या को हम जनसंख्या घनत्व कहते हैं। ठीक है, तो समझ गए आप, जनसंख्या घनत्व से पृथ्वी का जो पृष्ठ का एक इकाई क्षेत्र में रहने वाला, एक इकाई क्षेत्र में रहने वाले क्षेत्र वहाँ का क्या हो जाता है, रहने वाले लोगों को ही हम जनसंख्या घनत्व बोलेंगे। और जन घनत्व जनसंख्या में धरातल के अनुपात से संबंधित है। ठीक है, इसे प्रति वर्ग किलोमीटर में प्रदर्शित किया जैसे जैसे भारत का जो जनसंख्या घनत्व है वो थ्री हंड्रेड एटी टू व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। ठीक है, कितना है? थ्री हंड्रेड एटी टू भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी सेवन, पृथ्वी की सतह के निकट स्थित खनिजों को बाहर निकालने के लिए निम्नलिखित में से किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो देखिए ये क्वेश्चन जो है ये तो ऐसे बहुत बार पूछा गया है, आप देख लेना, अगर आप प्रीवियस ईयर के लगातार सेट लगाओगे एक के बाद एक तो आपको पता चल जाएगी कि, कि इसको जो किया गया आखनन विधि से कूपक, कूपकी खनन या विस्तृत खनन। तो थर्टी सेवन का क्या हो जाएगा? तो देखिए थर्टी सेवन का जो होगा वो वन होगा, यानी आखनन, है ना। पृथ्वी की सतह के निकट स्थित खनिजों को बाहर निकालने में कौन सा विधि जो है वो करता है, तो आखनन विधि, इसको बिल्कुल माइंड में सेट कर लो। नेक्स्ट है, उद्योग के निम्नलिखित प्रकारों में से टोकरी बुनाई किसका एक उदाहरण है? लघु आकार, संयुक्त क्षेत्र, बृहद आकार या सहकारी क्षेत्र। तो क्या हो जाएगा? तो देखिए इसका जो हो जाएगा वो हो जाएगा लघु आकार, है ना। टोकरी बुनना क्या होगा? लघु आकार होगा। देखिए टोकरी बुनाई जो है लघु आकार के उद्योग में शामिल होता है। लघु आकार के उद्योग वे उद्योग होते हैं जो मध्यम स्तर के विनियोग की सहायता से क्या होता है, उत्पादन प्रारंभ
है और सापेक्षिक रूप से वस्तु एवं सेवाओं का कम मात्रा में उत्पादन किया जाता है इसमें, है ना। नेक्स्ट है, तानाशाही के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा एक गलत है? तो तानाशाही में तानाशाह द्वारा लिए गए निर्णयों पर लोग प्रश्न नहीं कर सकते। दूसरा है, अंतिम निर्णय लेने की शक्ति तानाशाह में निहित होती है। तानाशाह द्वारा लिए गए निर्णयों पर तानाशाह को स्पष्टीकरण देने की आवश्यकता नहीं होती। तानाशाह में, तानाशाही में तानाशाह द्वारा लिए गए निर्णयों पर लोग प्रश्न उठा सकते हैं। तो क्या हो जाएगा देखिए, तो इसमें तानाशाही में तानाशाह द्वारा लिए गए निर्णयों पर लोग प्रश्न उठा सकते हैं, है ना। तो इनमें क्या पूछा था, कौन सा गलत है, तो ये बिल्कुल गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी, कृष्णराज सागर बांध निम्नलिखित नदियों में से किस एक पर बनाया गया है? तो कृष्ण सागर बांध कहाँ बना गया, बनाया गया, देखिए पूछ रहा है, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, महानदी। तो कहाँ बनाया गया कृष्ण सागर बांध? तो ये जो बनाया गया है ये कावेरी नदी पर कृष्ण सागर बांध बनाया गया। देखिए कृष्ण सागर बांध जो है वो मैसूर में है, मैसूर कर्नाटक में स्थित है, ठीक है। और यह कावेरी नदी पर बनाया गया है। इसकी ऊंचाई जो है 125 फीट है, ठीक है, और लंबाई जो है वो 3.5 किलोमीटर है, ठीक। कितना है लंबाई? 3.5 किलोमीटर। नेक्स्ट देखते हैं, हिंदू उत्तराधिकारी संशोधन अधिनियम 2005 मृतक पिता की संपत्ति में समान अधिकार प्रदान करता है। तो देखिए ये आपका पॉलिटिक्स से आ गया। इसमें क्या है, पत्नी, पुत्र या पुत्रों एवं पुत्र पुत्रियों को, तो आप ऑप्शन देख पा रहे हो ना 41 का, मैं डायरेक्ट बताती हूँ। इसका पहला हो जाएगा पत्नी, पुत्र या पुत्रों तथा पुत्री या पुत्रों को। क्या है, हिंदू उत्तराधिकारी संशोधन अधिनियम 2005 जो है वो मृतक पिता की संपत्ति में समान अधिकार प्राप्त करता है। कौन? पत्नी को भी मिलेगा, पुत्र या पुत्री को भी समान अधिकार मिलेगा। पहले पुत्री को नहीं था बट अब है, उनको भी है। नेक्स्ट है, भारतीय राष्ट्र राज का वर्णन करने के लिए विविधता में एकता मुहावरों जो है, विविधता में एकता मुहावरे इन राष्ट्रीय नेताओं में से किसने दिया था? ये जो वर्ड है विविधता में एकता, ये किसने दिया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, बाल गंगाधर तिलक ने या महात्मा गांधी ने? तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इसका जो होगा वो पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने ये कहा था, विविधता में एकता इन्होंने ही दिया था।
तो देखिए ये मेरे चैनल का जो है प्ले प्लेलिस्ट है। तो मैं आपको इसमें ये दिखाना चाहती हूँ कि पॉलिटिक्स का जो क्वेश्चंस है वो मैंने करवाया है, तो वो आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ये आप देख सकते हो यहाँ पे ctet का जो है इंग्लिश, ctet हिंदी पैडागॉगी भी मैंने करवाया है, लूसेंट भी करवाया है। तो देखिए ये है टीचिंग एप्टीट्यूड, ठीक है, ये है teaching aptitude for all teaching exam. तो इसको खोलने के बाद आप यहाँ पे जो है देखिए ctet का मैंने previous year questions जो पेडागॉगी का करवाया है, ये सारे क्वेश्चन जो है आपको टीचिंग एप्टीट्यूड से ये सारे हैं। आपने नहीं देखा है तो ज़रूर आप एक बार जाके देखना। ये देखिए ये है ctet social science, यहाँ आप देख पा रहे हो ctet social science लिखा हुआ है। इसमें मैंने देखिए हिस्ट्री के यहाँ का क्या कब कहाँ और कैसे, इससे काफ़ी बार क्वेश्चंस पूछा गया था तो मैंने इसको भी करवाया, इसके एमसीक्यू यहाँ पे आपको मिल जाएगा। ये सोशल साइंस का देखिए, इकोनॉमिक्स का, पॉलिटिकल साइंस का जो है ना स्टार्टिंग से मैंने बहुत करवाया है, तो ये वाला पॉलिटिकल साइंस का जो आप देख रहे हो इसको ज़रूर कर लेना। पॉलिटिकल साइंस यहाँ इंडियन इकोनॉमी का है, फिर यहाँ पॉलिटिकल साइंस पार्ट टू है, सोशल साइंस का previous year question इसमें है। और ये आप देख पा रहे हो ये भी मैंने हिस्ट्री का जो करवाया है। तो ये आपके ctet का सोशल साइंस के लिए है, तो जिन लोग का सोशल साइंस है वो ये वीडियो नहीं देखें तो एक बार देख लीजिएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन में आ जाते हैं। जनपद पंचायत के कार्यों के विषय में निम्नलिखित में दो कथन दिया हुआ है। देखिए एक और दो, ठीक है, एक और दो कथन दिया गया है। पहला है जनपद पंचायत जो है जिला स्तर पर विकास योजना निर्धारित करती है। दूसरा है जनपद पंचायत ग्राम पंचायतों के मध्य धन वितरण नियमित करने में जिला परिषद की सहायता करती है। तो इन दोनों में देखिए ऑप्शन दिया हुआ है, तो क्या हो जाएगा इसमें देखिए, तो इसका थ्री हो जाएगा, यानी एक और दो दोनों क्या है, गलत है। क्योंकि देखिए जिला स्तर पर विकास योजनाओं का निर्धारण जिला परिषद करती है, न कि जनपद पंचायत। और ग्राम पंचायतों के जो मध्य धन वितरण नियमित करने का कार्य जिला परिषद का होता है। किसका होता है? जिला परिषद का। इसमें जन पंचायत की कोई भूमिका नहीं होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्टी फोर, सूचना का अधिकार अधिनियम पर निम्नलिखित दो कथन दिए गए हैं। पहला है सूचना का अधिकार अधिनियम के माध्यम से माध्यम से कोई भी नागरिक केवल केंद्रीय सरकार के विभाग की कार्य प्रणाली के संदर्भ में सूचना प्राप्त कर सकता है। दूसरा है, सूचना का अधिकार अधिनियम के अंतर्गत सूचना प्राप्त करने के लिए नागरिकों को किसी स्तर के किसी न्यायालय में पहले याचिका दाखिल करनी पड़ती है। तो ये आपको क्या लगा, दोनों सही है या दोनों गलत है? तो देखिए फोर्टी फोर का भी क्या होगा, थ्री होगा, यानी दोनों गलत है। देखिए सूचना का अधिकार अधिनियम मैंने अभी थोड़ा देर पहले ही बताया था, दो हज़ार पाँच कब दिया गया था, के तहत कोई भी नागरिक जो है वो केंद्र, राज्य और स्थानीय आदि सभी स्तरों के विभागों की कार्यप्रणाली और अन्य सूचनाएँ प्राप्त कर सकता है। इसके लिए उससे किसी न्यायालय में याचिका नहीं दाखिल करनी पड़ती, याचिका में कोई किसी न्यायालय में कोई याचिका दाखिल नहीं करना पड़ता है, इसलिए ये दोनों ही क्या है, गलत है। तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए आपको जो है कंसेप्ट क्लियर रहना बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैंने अभी आपको दिखाया था। तो उसमें जो मैंने इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिकल साइंस का करवाया है वो ज़रूर एक बार देख लेना। उसके बाद है फोर्टी फाइव, सुल्तान का स्वप्न नामक कहानी की लेखिका इनमें से कौन थी? तो देखिए सुल्तान का स्वप्न की कहानी की लेखिका कौन है? तो पहला है मुमताज़ अली, राम सुंदरी देवी, पंडित पंडिता रमाबाई या रुकैया सखावत हुसैन। तो क्या हो जाएगा इसका? तो इसका फोर, सॉरी यहाँ पे इसका फोर हो जाएगा, रुकैया सखावत हुसैन सुल्तान का स्वप्न नामक कहानी की लेखिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलामगिरी नामक पुस्तक में इनमें से किसने लिखी है? तो देखिए गुलामगिरी पुस्तक जो है बोल रहा है Jyotiba Rao Phule, Shri Narayan Guru, doctor B R Ambedkar या ई वी रामास्वामी पेरियार। तो फोर्टी सिक्स का क्या लग रहा है आपको? तो इसका देखिए फोर्टी सिक्स का जो होगा ज्योति राव फुले, गुलामगिरी जो नामक पुस्तक जो है वो ज्योतिराव फुले ने लिखा है। नेक्स्ट है, भारतीय न्यायिक व्यवस्था के संदर्भ में अपील की व्यवस्था का अर्थ क्या होता है? तो देखिए इसका डायरेक्ट आंसर बताती हूँ। किसी व्यक्ति को अगर ऐसा लगता है, ठीक है, कि निचली अदालत द्वारा दिया गया फैसला सही नहीं है, तो वह उससे ऊपर का अदालत में अपील कर सकता है। यही है भारतीय न्यायिका की अपील व्यवस्था। ठीक, नेक्स्ट देखते हैं फोर्टी एट, भारत सरकार के कार्यपालिका अंग से अभिप्राय है। अब सरकार का जो कार्यपालिका अंग है उससे क्या मतलब बोल रहा है कि क्या अभिप्राय है? तो इसका देखिए लोगों का समूह, लोगों का समूह जो कानूनों को लागू करने और शासन चलाने के लिए उत्तरदायी है उसको कार्यपालिका अंग कहते हैं। मैंने डायरेक्ट आंसर आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
नेक्स्ट है, संविधान का अनुच्छेद 22 सुनिश्चित करता है। तो ये 22 क्या सुनिश्चित करता है? तो देखिए, पहला शोषण के विरुद्ध अधिकार, शिक्षा का अधिकार, गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में दुर्व्यवहार, संवैधानिक उपचार का अधिकार। तो ये जो सुनिश्चित करता है वो थ्री होगा। गिरफ्तारी के दौरान हिरासत में दुर्व्यवहार से क्या है, दुर्व्यवहार से बचने का जो अधिकार है, ये संविधान का जो अनुच्छेद है वो बाईस प्रदान करता है। देखिए, संविधान का अनुच्छेद बाईस जो है वो कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और विरोध के संरक्षण प्रदान करता है, ठीक है। इसमें गिरफ्तारी के दौरान या हिरासत में दुर्व्यवहार से बचने का अधिकार भी शामिल है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी नंबर देखते हैं। लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया इनमें से कौन होता है? तो लोकसभा में सत्ताधारी दल का मुखिया कौन होगा? तो इसका जो होगा वो प्रधानमंत्री होगा। क्या होता है मुखिया? प्रधानमंत्री होता है। तो फ्रेंड, ये वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं इसका आधा क्वेश्चन जो है वो नेक्स्ट वीडियो में कराऊंगी। तो इसलिए पार्ट टू देखने के लिए आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो। जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूंगी वैसे ही आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा, इसलिए प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ये काफ़ी बड़ा हो जाएगा, इसलिए मैं इसका पार्ट टू में इसके बाद के क्वेश्चंस कराऊंगी और ये क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी यूज़फुल होगा और आपको एग्ज़ाम में बहुत हेल्प करेगा। Thank you very much, thank you watching my video.